Khushi boutique channel को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी दबाइए, ऑल पे क्लिक कीजिए लेटेस्ट डिजाइन के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Main Sharmila fageriya, aap dekh rahe hain Khushi boutique. आज मैं आपको salwar ke ponche mein lehariya banana बताऊंगी। तो मेरे पास ये खाली कपड़ा है, इसमें मैं आपको फोम लगा के salwar ke ponche में जो लहरिए बनते हैं वो बनाना बताऊंगी मैं आपको इस कपड़े से। अगर मैं ये चीज़ salwar पे आपको बताऊंगी तो salwar में जैसे आड़ी टेढ़ी सिलाई लग जाएगी तो वो पोंचा खराब हो जाएगा, तो इसीलिए मैं इस खाली कपड़े पे आपको लहरिया बनाना बता रही हूँ। वीडियो का एंड तक देखते रहिएगा और लाइक शेयर और सब्सक्राइब दबा के कर दीजिएगा। और एक बात मैं आपको बता देती हूँ कि मेरे पास बहुत सारे कमेंट आते हैं कि मैम फोम कहाँ मिलेगी, तो मैं आपको बता देती हूँ कि ये वाली फोम है, ये बाज़ार में आपको आसानी से मिल जाती है। ये बाज़ार में आपको किराना स्टोर या फिर जनरल स्टोर पे मिल जाती है। आपको बाज़ार में नहीं मिलती है तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहाँ से आप खरीद सकते हैं। लेकिन वहाँ पे आपको वाइट नहीं मिलेगी, वहाँ पे आपको रंगीन में मिलेगी। आपको जिस भी कलर की salwar बनानी हो उसी कलर की आप उसमें यूज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब हम यहाँ से लहरिया बनाना स्टार्ट करेंगे। लहरिया आपको इस तरीके का बनाना है, बड़ा बनाना है या फिर छोटा लहरिया बनाना है इस तरीके का। तो आप देखेंगे कि हमें मशीन किस तरीके से चलानी है। लहरिया बनाने से पहले आप मशीन चेक कर लीजिए कि आपकी मशीन कैसी चल रही है। मशीन चेक करने के लिए आपको एक्स्ट्रा कपड़ा चाहिए। इस पे आप मशीन चला के देखेंगे आपकी मशीन में कहीं टेप आ रही है या कहीं पे जैसे सिलाई में चैन आ रही है, तो वो चीज़ आप चेक कर लीजिए कि आपकी सिलाई बिल्कुल सही आनी चाहिए। अगर आपकी मशीन में चैन आ रही है तो आप मशीन को ठीक कीजिए। अगर आपकी मशीन में टेप आ रही है तो आप सुई चेंज करके देख लीजिए कि आपकी मशीन में टेप आ रही है किस कारण से आ रही है। तो इस तरीके से आपको पहले सिलाई चेक करनी है। अगर आपकी सिलाई बिल्कुल सही आती है तो आप लहरिया स्टार्ट कीजिए। यहाँ से आप लहरिया बनाना स्टार्ट कीजिए। तो आप कपड़े को इस तरीके से घुमाइए, ऐसे मशीन को धीरे धीरे चलाइए और कपड़े को इस तरीके से धीरे धीरे घुमाइए, ऐसे। अगर आपकी मशीन धीरे चल रही है ऐसे और आप कपड़े को जल्दी जल्दी घुमा देंगे तो लहरिया सही नहीं आएगा।
ये देखिए, ये लहरिया टेढ़ा मेढ़ा हो गया है और यहाँ से छोटा बड़ा हो गया है। तो आप जैसे मशीन धीरे चलाते हैं ऐसे, तो कपड़े को भी धीरे ही घुमाइए ऐसे। इतना इतना आपको कपड़े को घुमाना है। आप सुई की तरफ ध्यान दीजिए कि सुई हमारी किस तरफ जा रही है। ऐसे जैसे आप मशीन धीरे चला रहे हैं तो कपड़े को धीरे घुमाइए ऐसे आराम से। अगर आपकी मशीन तेज़ चल रही है तो आप धीरे घुमाएंगे तो लहरिया सही नहीं आएगा। मशीन आपकी तेज़ चल रही है तो आप कपड़े को भी तेज़ ही घुमाइए ऐसे। इस तरीके से लहरिया बनाइए। अगर आपकी मशीन धीरे चल रही है तो आप धीरे से कपड़े को घुमाइए, अगर आपकी मशीन तेज़ चल रही है तो तेज़ से कपड़े को घुमाइए। तो मैं ये दो लाइन और है इसमें आपको बना के दिखा देती हूँ। एक लाइन में मैं आपको धीरे मशीन चला के लहरिया बना के दिखाऊंगी और एक लाइन में आपको तेज़ चला के लहरिया बना के दिखाऊंगी। वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक कर दीजिए। इस तरह से आप धीरे मशीन को चलाओगे तो छोटे या बड़े जैसे भी आपको लहरिए बनाने हैं उस तरीके से आप कपड़े को घुमाइए। अगर आपको जैसे बड़े लहरिए बनाने हैं तो कपड़े को आप बिल्कुल धीरे से घुमाइए और आपको छोटे लहरिए बनाने हैं तो आप कपड़े को जल्दी से घुमाइए। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि इस लाइन में हम स्पीड से लहरिया बनाएंगे, हमारी मशीन भी तेज़ चलेगी और कपड़ा भी तेज़ घूमेगा। कपड़े को आप ऐसे घुमाइए कि जैसे हमारी मशीन चल रही है। मशीन हमारी तेज़ चल रही है तो कपड़े को तेज़ घुमाइए, अगर आपकी मशीन धीरे चल रही है तो कपड़े को धीरे घुमाइए। तो आपकी salwar में ये लहरिया इस तरीके से बन जाएगा।
तो हमने ये इस तरीके से पोंचा बना लिया है। इसके बीच में आप अपनी मर्जी का डिज़ाइन डाल सकते हैं। ये वाला डिज़ाइन मैंने आपको चौक से डाल के दिखाया है। इसे आप एट का डिज़ाइन बोलते हैं या आप लहरिए का डिज़ाइन भी बोलते हैं। तो इस तरीके का डिज़ाइन आप भी बना सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के बटन को जोर से दबा दीजिएगा और मैं मिलती हूँ आपसे अगले video में।